जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, फिर मुश्किल क्या आसान क्या, बस ठान लिया तो ठान लिया। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। अगर कोई चीज़ हम ठान लेते हैं तो फिर कुछ मुश्किल और कुछ आसान से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, समझ रहे हो? बचपन में अगर हम लोग के दिल में खेलने की इच्छा होती थी तो बारिश हो रही है, भले कीचा है, गिर जाएंगे, दांत मुंह टूट जाएगा, लेकिन घर वाले कितना रोके भाग ही जाते, समझ रहे हो? वैसे अगर सोचो, अगर आपको लगी है, मतलब समझ रहे हो, कुछ और अंदर से, और बारिश हो रही खूब तेज, और आपको उस बारिश से निकल के ही जाना है जो लगी है उसे निपटाने, तो क्या आप नहीं जाओगे? जाओगे ना। मतलब कहने का ये कि अंदर से कुछ लगा है, तो वैसे सीखने की जो इच्छा है ना, वो अंदर से जागनी चाहिए। अगर अंदर से जग गई ना तो फिर छोटे मोटे अवरोध काम नहीं करने वाले। इसी तरह से मैथ में भी मैं आपको बता रहा हूँ, अंदर से एक जिज्ञासा पालिए, एक आग लगनी चाहिए अंदर से कि हाँ मुझे सीखना है, मुझे कुछ करना है, क्योंकि मैथ के बिना कुछ है नहीं, लाइफ कुछ भी नहीं है। जॉब नहीं करोगे, बिजनेस करोगे तो उसमें भी मैथ आनी चाहिए। अरे काम चलाऊँ, बेसिक तो आनी चाहिए ना। चलिए, आज एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है, पैटर्न। यहाँ से मान सकते हैं कि रीजनिंग की भी शुरुआत यहीं से होती है। क्या रीजनिंग की शुरुआत? पैटर्न में हम लोग पढ़ेंगे साथियों कि पैटर्न होता क्या है। हम्म, पैटर्न आपने कहीं सुना होगा आज तक कि नहीं? पैटर्न कई तरह के होते हैं, नंबर पैटर्न, इमेज का पैटर्न, या बात करें तो कोई वस्तु का पैटर्न, और वो भी बहुत तरीके के होते हैं। जैसे मैं कुछ तरीके से स्टार्ट करता हूँ, आपके स्क्रीन पर आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी, इन्हें थोड़ा सा समझना, बाकी चीज़ें तो मैं बताऊंगा। चलिए, क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है कि बिन्नी एंड गिन्नी, ये नाम है दोनों, are going home. On the way they saw some people making the payment, sorry payment नहीं है यार, क्या लिखा है, पेमेंट, ये कोई और चीज़ है, सुनना पहले। देखो भैया, पहले तो ये समझो कि मैं जो लिखा है हिंदी में इंग्लिश में, इसे मैं सब कुछ हिंदी में बताऊंगा, तो आपका मन में ये शिकायत नहीं रहना चाहिए कि तो इंग्लिश में पढ़ा रहे हैं। मैं सब हिंदी में बोल रहा हूँ, इसमें आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको समझना है बातों को बस, ठीक है, लिखना नहीं है, हिंदी इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है, समझ लेना। कह रहा है कि दो लड़के थे या लड़की जो भी है, बिन्नी गिन्नी, वो घर जा रहे थे, उन्होंने रास्ते में देखा कि कुछ लोग पेमेंट बना रहे हैं। The tile used were of different color and design, this is what they saw.
पेवेमेंट मतलब क्या होता है आप बताओ मुझे। एक नक्शा की तरह कुछ दिख रहा है ना आपको, टाइल से बनाया जा रहा है, इसमें ये भी लिखा है। तो फिलहाल हमें उस वर्ड से कोई मतलब भी नहीं है अभी, मुझे उसकी हिंदी नहीं पता, आप लोग बताना क्या होता है। फिर आगे मैं दिखा रहा हूँ अभी इसके, इसमें क्वेश्चन का जवाब देना है, कहानी को पढ़ के आपको क्वेश्चन का जवाब देना है। आगे देखिए क्या कर रहे थे लोग, पेवेमेंट बना रहे थे। This is what they saw, उन्होंने क्या देखा ये बताओ, क्या था वो? पैटर्न की बात हो रही है, मत बात मतलब मत भूलना कि पैटर्न की बात हो रही है, ठीक है। तो देखो एक पैटर्न बना है इसमें, अगर आप ध्यान दो, नहीं बना अभी थोड़ा कम समझ में आएगा, अभी आगे जब पकड़ पकड़ के दिखाऊंगा चीज़ों को समझ में आएगा। इस फिगर में भी एक पैटर्न बना है, इसमें देखिए, on reaching home they saw their mother sari hanging on a rope, it also had a nice design with different colour. घर पर आए, उन्होंने देखा कि मम्मी की साड़ी जो है छत पर टंगी है, वो भी एक अलग डिजाइन में है। इसमें देख रहे हो, एक तरफ जहाँ देखो एक लड़की रेड कलर की लगभग पहनी है सामने, उसकी तरफ देखो तो ऐसे लाइनिंग लाइनिंग तीन चार दिख रही ना, दिख रही ना, उधर साइड में एक, और उसमें जो फूल पत्तियां बनी है देखो कैसे कैसे बनी है। कुछ पैटर्न समझ में आ रहा है, एक ऐसे है, फिर एक ऐसे है, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, पैटर्न है। अभी नहीं समझ में आया होगा, थोड़ा रुकना, सब आएगा, लेकिन हमारे साथ बने रहो तब। हुँ? इसमें देखो जो डिजाइन दिख रही है, इसमें एक पैटर्न बन रहा है कि नहीं, प्लेइंग पार्क में जो आपको दिख रहा है लोहे का। इसमें अगर आप एक चीज़ देखो तो ऐसे है, ये ऐसे बना है ना भैया, ऐसे बना है, फिर इधर साइड में भी ऐसे बना है, और ये रेगुलर बना है एक ही शेप पे ऐसे, पता बना है कि नहीं, नीचे भी ऐसे बना है, ऐसे बना है। तो कोई भी जो डिजाइन बने रेगुलर बने, एक सिस्टम से बने और वो बनता ही जाए, उसी में रिपीट हो, वो पैटर्न कहलाता है। जैसे पैटर्न का सबसे सस्ता एग्जांपल देख लो पहले, फिर मैं और महंगा महंगा दिखाऊंगा, पहले सस्ता और आसान। देखिए पैटर्न का सबसे अच्छा एग्जांपल इस सीढ़ी है जो आपको दिख रही है। इसमें क्या है ना भैया, इसमें अगर आप देखो तो जो डंडे लगे ना बीच में, वो बराबर बराबर दूरी पर है। जैसे अगर हम छत पे चढ़ने वाली लकड़ी की सीढ़ी को देखें तो इसमें जो ये डंडे बीच में लगे हैं, ये अगर पाँच सेंटीमीटर पर है ये दोनों, तो ये भी पाँच पर ही होता है। ऐसा सीढ़ी कहीं नहीं देखोगे कि एक डंडा यहाँ लगा, इतना बीच में है ही नहीं, इसका मतलब वो ख़राब है, ठीक है। नहीं बीच में चढ़ने वाला निपट जाएगा, यहाँ पे उसका पैर ही नहीं फट इतना लंबा जाएगा कि वो यहाँ से पैर उठा के ऊपर रखे। बात समझ रहे हो कि नहीं मेरा, समझ रहे हो ना भैया? तो ये क्या है, ये भी एक पैटर्न ही है, क्योंकि ये सीढ़ी के जो डंडे लगे हैं वो बराबर बराबर दूरी पर ही लगे होते हैं। मतलब समझ में आया, ये क्या है, पैटर्न आप सीख रहे हो, पैटर्न है सीख रहे हो आप। अभी आगे चलने तो बहुत कुछ सीखोगे। आइए अब आपको थोड़ा कठिन पैटर्न दिखाते हैं, बहुत आसान था जिसे मैं महंगा सस्ता बताया था अभी।
तो हम ये देख रहे थे, ये भी क्या एक पैटर्न है। कह रहा है in the evening they were playing in a park, they saw iron grill on the boundary wall. Iron grill में भी क्या एक पैटर्न बना है, क्योंकि अगर आप ध्यान दो तो इनके बीच का जो ये वाला स्पेस है दोनों ग्रिल के बीच में सभी में, वो बराबर बराबर दूरी पे एक ही आकार का सब में है, पता है ना, वो भी क्या एक पैटर्न है। आगे देखते चलो, अभी कहानी क्या है देखते चलो, ये चीज़ें आपको समझना है, यही क्या है पैटर्न है, ठीक है भैया। इसमें देखो we see many such pattern around on the clothes during Bholu has cotton part of shawl the Binny's mother. Look at the picture and help Binny in the matching which piece of the same pattern. कहने की ये मतलब है जैसे कोई चीज़ टूट गया और टेढ़ा मेढ़ा टूटा है, जैसे देखो एक जहाँ चूहा काटा है, ये आपको रेड दिख रहा है, उधर साइड में चार टुकड़े हैं, तो क्या आप बता सकते हो इस पे कौन सा फिट बैठेगा? चारों तो नहीं बैठेगा ना। हम्म, उसमें देख के इस पे ला के एक एडजस्ट करो। ये क्या एक पैटर्न है। पैटर्न के बारे में थोड़ा आसान भाषा में समझ लीजिए, इसमें आपको कम समझ में आ रहा होगा, जिससे आपको समझ में आए। गिनती में नंबर पैटर्न बता दें तो ज़्यादा मज़ा आ जाएगी, एक बार फिर आगे बताएंगे। हाँ देखो भैया एक पैटर्न देखो, पहले रीजनिंग पढ़ रहे हो जान लो बेसिक एकदम। जैसे देखो मैंने चार लिखा, ये भी एक पैटर्न है। आप कहोगे ये में कौन पैटर्न है? एम पैटर्न ये है कि चार में दो जोड़ने पर छः आ रहा है, इसमें दो जोड़ने पर आठ आ रहा है, इसमें दो जोड़ने पर दस आ रहा है। तो ये क्या एक पैटर्न है, समझ रहे हो? हम्म? जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, ये भी एक पैटर्न है। क्यों? क्योंकि देखो ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है, ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है, ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है। ये क्या एक पैटर्न है, क्योंकि इनके बीच के जो सिस्टम हो रहे हैं एक बराबर बराबर हो रहे हैं। तो जरूरी नहीं कि सिर्फ अगर ऐसे बराबर होंगे तब पैटर्न बनेगा। पैटर्न बनने का एक और भी तरीका हो सकता है, बहुत सारे तरीके हैं समझना। जो सारी चीज़ें आप सीख जाओगे तो आपको फिर कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि पैटर्न कैसे कैसे हो सकता है, समझ रहे हो ना। किताब वाला भी अभी दिखा रहा हूँ, पहले चीज़ों को क्लियर करना सीखिए कि कैसे कैसे हो सकती हैं सिचुएशन में, ठीक है। आइए देखिए अब आगे समझिए, आगे क्या है मेरे भाई समझो। पैटर्न में अगर हम बात करें जैसे 85, 95, हाँ ठीक, 93, 103, हम्म, वन वन थ्री, समझना ये क्या है, प्लस टेन है, ये क्या है, माइनस टू है, ये क्या है, प्लस टेन है, ये क्या है, माइनस, एक मिनट रुको, हाँ सही है, तो ये माइनस टू होना चाहिए तब पैटर्न बनेगा, माइनस टू है। देखो ये भी एक पैटर्न है, क्यों? क्योंकि दस जुड़ रहा है फिर दो घट रहा है, फिर दस जुड़ रहा है फिर दो घट रहा है। आप कहोगे फिर पैटर्न कौन सा नहीं है, जब तुम सब पैटर्न नहीं बता रहे हो तो आखिर एक ऐसा एग्जाम्पल दिखाओ जो पैटर्न नहीं हो। देखो जैसे ये देखना, इसमें देखो, इसमें भैया ये तीन जुड़ा ना, इसमें बढ़ा कितना, दस जुड़ा, इसमें एक घटा, इसमें आठ बढ़ा, इसमें कोई पैटर्न नहीं है। क्यों? देखो तीन आठ एक आठ सब अलग अलग जा रहा है, उल्टा पुल्टा, समझ रहे हो? देखो तीन जुड़ रहा है, दस जुड़ रहा है, एक घट रहा है, आठ बढ़ रहा है, कोई पैटर्न नहीं है। इसमें एक पैटर्न है, दस जुड़ रहा है, दो घट रहा है, दस जुड़ रहा है, दो घट रहा है, मतलब एक सिस्टम से एक निश्चित दूरी पर एक सिस्टमेटिक तरीके से होना चाहिए। अंतर आप समझ गए, ये क्या है, पैटर्न है, ठीक है, समझ में आया ना? तो आगे बढ़े, पैटर्न समझ गए ना बेसिक। सिर्फ कक्षा दो में हो आप तो दो में इससे ज़्यादा उम्मीद मत करना कि और हाई फाई समझाऊंगा मैं, हाई स्कूल या वो इंटर लेवल वाला, नहीं, ये दो क्लास का मैथ है। आगे क्लास में जाओगे तो और ज़्यादा लेवल बढ़ाया जाएगा, ठीक है। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल में, स्क्रीन पर आपको कुछ पिक्चर दिख रहे हैं, इनको देखिए मगर प्यार से, और इसमें कुछ समझिए। क्या समझना है, अ, पढ़ो क्या लिखा है, मुझे अब मत देखो तभी ठीक है, स्क्रीन देखो केवल भैया। चलो कह रहा है Madhav wants to make a pattern on gate using, can you guess which of these can be formed with this. मतलब Madhav wants to make pattern on a gate using उसकी ग्रिल, वहाँ पे लिखा गया है। इससे एक पैटर्न बनाना चाहता है वो, तो can you guess which of these can not be performed with this. तो इसमें से जो ये पैटर्न दिए गए हैं उसमें से कौन सा ऐसा है जो इसमें यूज नहीं हो सकता है पैटर्न बनाने में, बताओ कौन सी ऐसी जोड़ी है जो इसके पैटर्न क्रिएट करने में यूज नहीं हो सकती है, बताओ ना। नहीं बता पा रहे हो? देखो बहुत आसान है, अगर आप ध्यान से देखो इस फिगर में, अभी डिजिटल बोर्ड आ गया, अभी मैं इसके ऊपर ड्रा नहीं कर सकता हूँ जो दिख रहा है आपको, नहीं तो मैं पकड़ पकड़ के दिखाऊंगा इसे घुमा घुमा के लाइन की, हाँ यही है। इसमें देखो भैया दो तरह के आपको ग्रिल दिख रहे हैं, अगर आप स्क्रीन ध्यान से देखो तो दो तरह का दिख रहा है।
एक में देखो घुमावदार कांटा टाइप का है, जो पहला जहाँ शुरू होता है, देखो है कि नहीं है, जो पहला जहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये ग्रिल जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, उसमें एक में देखो घुमावदार है और एक में नहीं है। जैसे अगर हम बात करें जहाँ से ये ग्रिल शुरू हो रहा है आपको ऊपर, तो इसमें मेरे भाई ये ऐसे कुछ है, बोलो ऐसे कुछ है कि नहीं? ऊपर साइड में क्या है, ऐसे कुछ है, ऐसे कुछ है ना। लेकिन जो बीच में चारों तरफ से रखा गया, दूसरी लाइन में देखो, उसमें ये पतरका इसे कैंचा वाला नहीं है, नहीं है ना, तो वो इस पैटर्न में यूज नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो इससे रिलेटेड है ही नहीं। ठीक है, समझ में आया ना? कोई डाउट बताओ, कोई कंफ्यूजन, कोई टेंशन, कोई लफड़ा तो बता दो मुझे। नहीं ना? नो डाउट। आगे बढ़ चले हम लोग। चलिए अगला कह रहा है कि भाई देखो मैसेज आ गया, digital board out for delivery हो चुका है, आपको नहीं दिख रहा होगा, digital board out for delivery हो चुका है। आज है 21 नवंबर 2022 और मुझे उम्मीद है कि 25 तक ये इंस्टॉल कर देंगे आकर के। तो हम अब आपको डिजिटल बोर्ड पे पढ़ाएंगे, फिर इसके आगे के वीडियोज आपको बेहतरीन तरीके से उसमें मिलेंगे। अभी हो सकता है जब आप इस वीडियो को देख रहे हो, आगे वाला देख रहे हो, ना अपडेट हुआ हो, पुराना वाला वीडियो ही पड़ा होगा, तो टेंशन ना लेना यार, वीडियो कभी पुराना नहीं होता है। क्यों? क्योंकि मैं चीज़ें वही सिखा रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ टेक्नोलॉजी बदली है, इंसान मैं वही हूँ, आत्मा मेरे अंदर वही है, सिखाऊंगा मैं वही जो पहले सिखाता था, सिर्फ इसमें इस पर सिखा रहा हूँ, उसमें बोर्ड पे, बस बात तो वही हुई ना, चीज़ें वही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ थोड़ा अच्छा लगता है, अनुभव अच्छा होता है बस। अगला देखिए क्या कह रहा है, fill up the blank box to complete pattern. Okay, fill up the blank box to complete the pattern. Complete कर लोगे, भर लोगे इसको? देखो एक क्या है, रेड है, फिर बगल में येलो कलर है, फिर रेड है, फिर येलो है, फिर रेड है, फिर येलो है, है ना। उसी तरह से मेरे भाई अगर तीसरी लाइन आप देखो, दूसरी लाइन में देखो क्या है, त्रिभुज के आकार का एक येलो है, फिर एक ब्लू है ऐसे, जो बगल में दिख रहा है, चित्र नहीं दिख रहा है, नहीं समझ रहे हो? देखो देखो, समझो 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 मेरे भाई समझो। बस डिजिटल बोर्ड पे यही फायदा होगा कि मैं एक एक आपको पकड़ पकड़ के दिखा पाऊंगा। जैसे जो चरकोन्ना बना मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो ऐसे बना है, अगर ऐसे खाना बना है ऐसे, दूसरी लाइन की बात कर रहा हूँ, उसमें आधा वाला ये देखो क्या है, ये वाला आपका येलो रंग है, ये वाला क्या है, ग्रीन टाइप है ना, ये क्या है, ग्रीन है ना। तो वो तो पूरा कंप्लीट है पहली लाइन, दूसरी लाइन कंप्लीट है, तीसरी से आपको भरना है। तो तीसरी लाइन में पहले में क्या भरेगा, येलो कलर, फिर पिंक वाला या रेड जो भी आपको दिख रहा लग रहा हो, फिर अगले में येलो, ऐसे ऐसे होगा। हम्म, ओके, वैसे ही अगले में ही आप बना लोगे पैटर्न कि नहीं बना पाओगे? बना लोगे ना, जैसे ऊपर दोनों बने हैं वैसे नीचे के भी बन जाएंगे। नहीं समझ में आएगा मुझे बताना, इसका मैं अलग से एक आध वीडियो दे दूंगा आपको, समझने की बस कोशिश करो।
आगे बढ़ें, कोई डाउट किसी को नहीं ना? जो भी बच्चे PVRstudy का कोर्स लिए हैं ये समझ लें कि उन्हीं की वजह से सब कुछ चल रहा है, उन्हीं की वजह से यूट्यूब पर भी क्लासें चल रही हैं। ये जितने भी गैजेट, जितने भी डिवाइस, यहाँ जो कुछ भी हम कर पा रहे हैं वही हमारी ताकत है, वही हमारी शक्ति है, वही हमारे सब कुछ है, नहीं तो हम कुछ भी नहीं है। हाँ, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, तू जो कहे बस वही सही है, समझ रहे हो? वही हाल है। आइए अगले में पैटर्न देखिए। देखिए इसमें, इसमें क्या एक पैटर्न है, इसको तो छोड़ो, पहले मुझे एक बार देख लो, मैं भी एक पैटर्न हूँ। कैसे? मैं ऐसे खड़ा हूँ ना, फिर मैं ऐसे घूम गया, फिर मैं ऐसे घूम गया, और फिर मैं ऐसे घूम गया, समझना? ऐसे मतलब इधर को नहीं, इधर को, और फिर मैं ऐसे घूम गया। क्या हुआ? एक पैटर्न बनाना, एक पैटर्न बनाना। लेकिन अगर मैं ऐसे हूँ, फिर मैं ऐसे घूमा, फिर मैं ऐसे घूमा, फिर मैं ऐसे आ गया, फिर मैं ऐसे हो गया, फिर ऐसे हो गया, ये कोई पैटर्न नहीं है, समझ रहे हो? हम्म, तो जिंदगी अगर आप एक पैटर्न पे चलोगे तो अच्छी चलती है, अगर ऐसे डगमग डगमग होती तो अच्छी नहीं होती, समझ रहे हो ना? बात समझ में आ रहा है? अब ये पान के पत्ते भी एक पैटर्न बना रहे हैं, इनसे कुछ सीख रहे हो आप? देखो इनमें क्या है, एक तरफ दिल के जैसे दिख रहा है ना, ये दिल वाले ही खाते हैं पान ना, तभी वैसे मैं नहीं खाता हूँ, ऐसा नहीं, फिर भी दिल है मेरे अंदर अच्छा सा। देखो ये पान का पत्ता मुझे बनाना आता है ऐसे, क्योंकि इसकी शक्ल किसी चीज़ से मिलती है। ए भाई गौर बेइज्जती ना करो यार, ऐसे नहीं बनता है, ये ऐसे बनता है ना। रुको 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 एक मिनट, ए या फिर भी जो भी बन गया बहुत अच्छा बन गया, मैं कभी कला नहीं बना पाया ज़िंदगी में। तो इसमें देखो एक का ये मुंडी नीचे को है पहला जहाँ शुरू है, फिर अगले को ऊपर को है, फिर नीचे को है, फिर ऊपर को है, फिर नीचे को है। बोलो है ना? तो क्या एक पैटर्न बनाना बनाना कह रहा है कि using one leaf we can make different pattern, see these five leafy pattern. इन्हें पत्ती पैटर्न बोलते हैं, लीफी पैटर्न। ठीक है मेरे भैया, ठीक है ना? हम्म, कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं? देखिए सेकेंड लाइन देखिए पान की पत्तियों वाला, उसमें क्या पहले मुंडी नीचे को है, फिर इधर को हुई, फिर नीचे को हुई, और फिर इधर को हो गई, और फिर इधर को हो गई। क्या है, एक पैटर्न बन रहा है ना? मतलब एक पत्ती नीचे को, फिर एक इधर को, फिर एक नीचे को, फिर एक इधर को, फिर एक नीचे को, एक पैटर्न है। अगले में देखो तीसरी लाइन देखो, एक का मुंडी इधर को है, एक का नीचे को ऐसे तिरछा है, फिर इधर को, फिर इधर को, एक सिस्टम से है ना।
अगर चौथी लाइन देखो उसमें दोनों का मुंडी इधर को है, फिर इधर को है, फिर इधर को है। इसे क्या बोलते हैं? पैटर्न बोलते हैं। समझ में आ रहा है ना? क्लास टू लेवल में हो आप, पैटर्न इसमें सीख लो, बस बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी आपका मैथ सीखने का लेवल बहुत छोटा है। साथियों सब कुछ सीख जाओगे, टेंशन मत लेना ज़िंदगी में यार कभी भी। एक बात और याद रखना, मुझे पता है आप जिस उम्र में है, जो दर्द है मेन इस उम्र का वो मुझे पता है। ये कक्षा दो के बच्चों को तो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ा रहा हूँ। अगर दो के बच्चे पढ़ रहे हैं, किसी की गार्जियन ने कोर्स ज्वाइन किया है तो ठीक है, अच्छी बात है, मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ये बड़े लोगों के लिए है स्पेशली, है ना। तो देखिए एक क्या होता है इस समय, जो हमारे पास बहुत सारे बच्चों के मैसेज आते हैं, कॉल आते हैं, इतने हताश निराश होते हैं, लड़कों के लड़कियों के भी, ऐसा नहीं किसी के कम, दोनों के बराबर संख्या में, कि सर उसने मेरा दिल तोड़ दिया, अब मुझे पढ़ने में मन नहीं लग रहा, मैं क्या करूं, मतलब किसी चीज़ में मन लग ही नहीं रहा है। तो भैया देखो मेरे पास अनुभव है इसका, मेरा भी टूटा है, बहुत बार टूटा है, लेकिन दिल नहीं टूटा है। वो तो कहने की बात है, लोग कहते हैं दिल टूट गया, दिल तो चौबीस घंटा काम करता है, कभी छुट्टी नहीं लेता है, वो टूट जाएगा ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। तो पहले तो ये समझो, साइंस के स्टूडेंट हो आप, मैथ के, कि दिल कभी टूटता नहीं है। वो हार्मोन्स एंड हमारी फीलिंग का कमाल है जो हमें लगता है कोई तोड़ दे। और तोड़ता कैसे आप ऐसे समझो, जिसे आप परमिशन देते हो, है ना। मैं थोड़ी सी बात करूंगा, आधा मिनट इसमें बीच में, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बहुत सारे लोगों की डाउट है, बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, परेशान रहते हैं, क्लास अभी शुरुआत का है ये, तो इसलिए आपको पहले समझ जाएंगे तो आगे मन लगेगा आपका, ठीक है। आप रास्ते में जा रहे हो, हाँ रास्ते में जा रहे हो और कोई लड़की किसी लड़के के साथ बैठ के जा रही है, तो तुम्हारा दिल टूट जाएगा? नहीं टूटेगा ना। लेकिन अगर तुम्हारी वाली जा रही तो तब तो वहीं गड़बड़ हो जाएगा। ये लड़के के साथ भी हो सकता है भाई, किसी का लड़का किसी को लेके जा रहा है, मतलब फ्रेंड, तो उसमें भी गड़बड़ हुआ। तो कहने का मतलब ये कि आपने उसे परमिशन दिया है, इसलिए आपका उससे अटैचमेंट है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। लेकिन दूसरी बात और समझिए, ये तो भाई कहोगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो सिंपल सी बात है। दूसरा लॉजिक की बात समझिए, मतलब कि कभी कभी होता क्या है कि हम लोग बहुत ज़्यादा उम्मीदें पाल लेते हैं किसी से। अगर आप हाथी से उम्मीद करोगे पेड़ पे चढ़ेगा तो कभी नहीं चढ़ेगा, चढ़ेगा? हाथी पेड़ पे चढ़ ही नहीं सकता है। उसी तरह रिलेशनशिप में है, हम लोग कभी कभी ना किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीद पाल लेते हैं तो पूरा नहीं होती है। उम्मीदें खुद से रखो, किसी और से नहीं कि हम जैसे कहेंगे वैसे करेगा, जो कहेंगे वही खाएगा। जैसे मूवी मूवी में हो जाता, गाने में, लाइफ में नहीं होता ऐसा। तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है रियल लाइफ में, समझ रहे हो ना। रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है कि तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। अरे तेरे बिन तो सब कुछ है, पूरी दुनिया है, समझ रहे हो ना। तो ये बात समझो। दूसरी बात और, दूसरी बात और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, युवा बहुत परेशान है, हमें मैसेज फ़ोन करते हैं, इसी क्लास वाले ही होते हैं सर, कोर्स लेने के बाद भी नहीं पढ़ पाते हैं, इसलिए बोल रहा हूँ।
बहुत ध्यान से सुनना, बस आधा मिनट बताऊंगा। मान लीजिए आप किसी ऐसे कमरे में बैठे हैं, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये, जो बिल्कुल बंद है, अंधेरा है एकदम, उसमें कुछ नहीं दिख रहा है, और आपको बिल्कुल आंख बंद करके उस कमरे में ले जाकर बैठाया गया है। आपको लग रहा है कि चारों तरफ सोफे लगे हुए हैं, बढ़िया टाइल लगी हुई है, महक रहा चारों तरफ से खुशबू आ रही और हम्म, खुशबू भी मान लो आ रही, चलो ठीक है वो बोल ही दिया तो। और चारों तरफ गहने जेवरात सोना चांदी पैसा रुपया और मतलब जो जो आप चाहते हो इस उम्र में सब कुछ है, चारों तरफ भरा पड़ा है। जो जो आपके दिल की इच्छा थी, आपके सपने थे, आपको लग रहा है कि इस कमरे में, बड़े से कमरे में सब कुछ है, अब मुझे लाइफ में कोई ज़रूरत नहीं है, समझ रहे हो। लेकिन याद रखना कमरे में अभी अंधेरा है, आपको आंख बंद करके ही ले जाकर उसमें बैठाया गया है। आप अभी कोई चीज़ छू नहीं पा रहे हो, सिर्फ महसूस कर रहे हो ना, देख पा रहे हो, समझना। और अचानक लाइट जल जाती है, अचानक लाइट आ जाती है, देखते हो बगल में जो कमले रखे हैं उसमें सूखे फूल पड़े हैं, बिच्छू कोबरा अलमारी में बैठे हैं, और मतलब ऐसे ऐसे खतरनाक प्राणी उसमें है कि अगर वो मौका मिल जाए तो आपको चट कर जाए कुछ देर में। अब ये बताओ सोच करके कि धोखा किसने दिया, इसमें धोखा कहाँ हुआ? आपने जो कल्पना कर रखा था वो गलत था या फिर जो लाइट जल गई ये गलत हुआ? बताओ, सोच के बताओ, और हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज करके बताना, जो हमारा नाइन फोर वाला नंबर है पर्सनली स्पेशली, ठीक है। इस बात का जवाब, क्योंकि ऊपर जो नंबर है उस पर करोगे तो उसका रिप्लाई हमारे साथी लोग करेंगे, समझ नहीं पाएंगे क्या बोल रहे हैं, इस पर करना हम बताएंगे। हाँ? बताओ क्या धोखा कहाँ हुआ, गड़बड़ क्या था? जो आपने कल्पना कर रखा था वो कि जो लाइट जल गई, लाइट या आपकी इमेजिन इमेजिन। यही होता रिलेशनशिप में, हम लोग किसी के साथ मिलते हैं, हाँ, टाइम स्पेंड करते हैं, ऐसा लगता है कि बस पूरी दुनिया मिल गई, पूरी जन्नत मिल गई, बस यही सब कुछ है और कुछ है नहीं। जब उसके बारे में बाद में पता चलता है तो वही कमरे वाली हाल होती है, लाइट जलती है जब शुरू शुरू मिलते हैं तो हम लोग आंखें बंद करके मिलते हैं, आंखें खुली होती हैं लेकिन फिर भी दिखता नहीं उनसे कुछ कि अगला क्या है, कैसे है, क्या नहीं है। भाई कैसे मिल गए? सोशल मीडिया पे मिल गए, किसी के माध्यम से मिल गए, किसी के रिलेशनशिप के रिलेशनशिप से मिल गया, और क्या तुम साथ में पैदा तो नहीं हुए थे ना। यही इसकी सच्चाई है। हो सकता है कुछ लोगों को मेरी बात बुरी लगी हो दो चार मिनट के लिए, लेकिन माफ़ी चाहते हैं। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है युवाओं की, और वो काफ़ी संख्या में हमसे सजेशन लेना चाहते हैं। उनको लगता है कि बस ये हर चीज़ के बारे में एकदम एक्सपर्ट है। तो इस लाइफ से भी संबंधित थोड़ा बहुत मुझे अनुभव है, ऐसा बात नहीं है, क्योंकि हम भी हैं इंसान, दो हाथ पैर वाले, वही हार्मोन्स हमारे अंदर भी, वही आपके अंदर भी। तो होता है, ये अनुभव के बाद ही सारी नॉलेज उत्पन्न होती है, पहले नहीं होती है नए नए पर, समझ रहे हो ना। तो फिलहाल ये सिस्टम की बैटरी बहुत ज़्यादा लो हो गई है।
पैटर्न का अगला टाइप देखिएगा साथियों, इसमें आपको मैं कई टाइप बता दूंगा जिससे आपका एकदम कंफ्यूजन ना रह जाए। जैसे आपको फिगर दिख रहा है ऊपर ना, उसमें एक रेड कलर का सर्कल दिख रहा है, एक येलो कलर का स्क्वायर दिख रहा है। इनका भी क्या है, अपना एक पैटर्न है। जैसे अगर एक सर्कल है, फिर एक ये स्क्वायर है, ठीक है, भले हमारा बहुत अच्छा नहीं बना लेकिन फिर भी ये क्या है, फिर एक सर्कल, फिर एक स्क्वायर, तो ये भी क्या है, एक प्रकार का पैटर्न है, ठीक है। लेकिन कोई भी पैटर्न एक दो बना लेने से नहीं होता है। जैसे देखो अभी मैं और आगे दिखाऊंगा आपको, फिर क्या है, एक सर्कल है, फिर एक क्या है, स्क्वायर है, ये एक पैटर्न है, circle square circle square circle square. लेकिन अगर एक सर्कल और इसके बाद में ऐसे हो जाता ये, फिर ये, हाँ दोनों में अंतर लग रहा है ना। आ, फिर मान लो ये हो जाता, फिर ये, और फिर मान लो कि कुछ नया ऐसे बन जाता, तो क्या ये कोई पैटर्न है? नहीं, ये कोई पैटर्न नहीं है, कोई समझ में आने वाली चीज़ नहीं है। हाँ, इतना लेकर के आगे पैटर्न बनाया जा सकता है। क्यों भाई, एक सर्कल, फिर एक आपका ये वर, आ, बात करें अगर इसे हम, क्या है ये, घन की तरह ना, अरे मतलब आयत की तरह, एक सर्कल, एक आयत, एक वर्ग, फिर दो सर्कल, फिर एक त्रिभुज, और फिर अगर ये सीरीज रिपीट करती है तो मान लो एक पैटर्न हो सकता है, मान नहीं लो हो जाता। लेकिन अगर केवल इतने की बात करें कोई पैटर्न है तो कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं इतने में, ये कोई पैटर्न नहीं है, ठीक है। लेकिन ये पैटर्न है, समझ में आया ना। प्रायः तीन या चार स्टेप में आप पैटर्न कह सकते हो कि वो पैटर्न है, उसको समझ सकते हो, ठीक है। अब अकेले अगर मैंने कहा कि भैया मैंने आई बना दिया, आई का पैटर्न है, तब क्या कहोगे हमें, बताओ। या फिर मान लो मैंने ऐसे बना दिया, क्या ये कोई पैटर्न है इतना? मतलब पैटर्न के लिए आपके पास कुछ होना चाहिए, ठीक है। इतने में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आया ना? आगे बढ़ें, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो इसको मिटा दें, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, फिर आगे बात करते हैं, ठीक है। नोट करिए इसको। चलें आगे बढ़े। चलो, आवाज़ तो नहीं आ रही थी ना, ठीक है। अब देखो, आ, एक ये हो गया, और कुछ तरह है क्या पैटर्न का? हाँ, एक देखिए ऊपर ऊपर को एरो बना है, तो एरो में क्या है?
कुछ नहीं दिख रहा है ना, ऊपर ऊपर को एरो बना है, तो ये भी क्या एक टाइप है पैटर्न का। <clears throat> जैसे सब में एरो एरो ऊपर को बन गया, ये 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 क्या एक पैटर्न का टाइप है। <clears throat> ये भी क्या एक पैटर्न है, क्योंकि सब ऊपर को ही है। हुँ? साथ ही मेरे अगर तीसरी लाइन देखो आप, जो डॉट डॉट वाली है, उसमें देखो क्या है, तीसरा लाइन डॉट डॉट वाली में देखो क्या है, इसमें देखो एक पैटर्न टाइप का है कुछ ना, क्या है, पहले खाने में एक रेड बिंदी है, दूसरे में दो है, तीसरे में तीन है, चौथे में फिर एक है। हम्म यानी एक, फिर दो, फिर तीन, फिर एक। तो ये भी एक पैटर्न बनाया जा सकता है। आगे फिर कितना होगा, दो हो जाएगी, फिर तीन हो जाएगी, फिर एक हो जाएगी, फिर दो, फिर तीन, फिर एक, ऐसे ये भी पैटर्न हो सकता है। ठीक है। हाँ, अगला लाइन देखो, इसमें देखिए दो लाइन ऊपर को है, एक पिंक कलर की है, है ना, और एक आपका ग्रीन कलर बोल सकते हैं या जो भी दिख रहा है ना आपको। अभी डिजिटल पैनल आ गया है, लग जाएगा कल परसों से, उस पर चलेगा, तो मैं आपको अलग अलग कलर में भी दिखा पाऊंगा इसको। ठीक है। फिर नीचे को भी दो है, लेकिन ध्यान रहे पहले पिंक है फिर ग्रीन मान के चल रहे हैं उसको हम, फिर पिंक है फिर ग्रीन है, फिर पिंक है फिर ग्रीन है, और एक बार दोनों ऊपर को है, फिर दोनों नीचे को है, फिर दोनों ऊपर को है, फिर दोनों नीचे को है। ये क्या एक पैटर्न है, समझ में आया? अच्छा, अगर इसमें इसके आगे बचा हुआ जो खाना है उसको भरना है पैटर्न, तो कैसे रहेगा, एरो ऊपर को नीचे को? बता भैया, जो एरो डबल डबल एरो वाली कॉलम है, ऊपर से देखो तो चौथा नंबर, उसमें आगे जो बचे हुए खाने उनको भरना है, किस तरह के पैटर्न होंगे बताओ, समझ रहे हो ना? वैसे अब हम बात करें ट्राइंगल वाला, जो ग्रीन कलर का ट्राइंगल दिख रहा है आपको नीचे से तीसरी लाइन में, नीचे फिर तीसरी लाइन देखो, उसमें एक ट्राइंगल है पहले ऐसे ग्रीन कलर का नीचे को, फिर ट्राइंगल के बाद क्या है, दो डॉट है, फिर ट्राइंगल है, हाँ ट्राइंगल फिर से है, फिर क्या है, दो डॉट है, ऐसे ऐसे है ना, है ना। वो भी क्या एक पैटर्न है, पहले एक ट्राइंगल है, फिर दो डॉट है, फिर ट्राइंगल है, फिर दो डॉट है, फिर अगले में अगर हमें पूरा करना हुआ तो फिर ट्राइंगल होगा, फिर दो डॉट, फिर ट्राइंगल। ये क्लास टू लेवल का मैथ है, ये मत सोचना इतना आसान का को बता रहे हो, क्योंकि यहीं से तो शुरू होता है ना भैया। हाँ चलो अगला में अगर देखो नीचे से सेकंड लाइन, तो इसमें जो बिस्किट जैसे बना है ना, उसमें अंतर है सब में। एक देखो पूरा पूरा डार्क कलर में है, दूसरे में देखो आधा डार्क है आधा हल्का कलर है, फिर डार्क कलर है फिर हल्का है। अगले में भरोगे तो क्या आएगा, डार्क या हल्का कलर वाला, मतलब आधा डार्क आधा हल्का है ना एक।
तो बस उम्मीद है कि आप जब अगर सिस्टम समझ जाओगे तो फिर पूरा कर लोगे। और चूंकि अभी स्टार्टिंग है तो स्टार्टिंग में बड़ी तकलीफ होती है हर चीज़ में। हम्म, आगे बढ़े, कोई कंफ्यूजन नहीं किसी को, नो डाउट, नो परेशानी। चलिए आगे बढ़ सकते हैं अब हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। Now you can also make pattern using different shape and show them to your friends. अब आप क्या कर सकते हो, बहुत तरह के पैटर्न बना के अपने फ्रेंड फ्रेंडी को दिखा सकते हो। और देखो इसमें एक अंडा अगर बात करें तो आधा कटा हुआ है, जो पहले इसे ऊपर से ढक्का है, फिर नीचे से है, फिर ऊपर से, फिर नीचे से। अगले में क्या होगा, लास्ट वाले में देखो ऐसे है, ऊपर को खुला है, अगले में क्या होगा, नीचे को खुला रहेगा, फिर ऊपर को खुला, फिर नीचे को खुला, ऐसे ऐसे बन जाएगा। बस क्लास टू लेवल में और बहुत ज़्यादा कुछ हाई फाई नहीं है। तो ये थी पूरा पैटर्न की कहानी, उम्मीद है आप सीख गए होंगे। किसी को इसमें कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिए। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप PVR study ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, कम समय में पूरा अच्छे से सीखिए। और अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो भैया रेगुलर ईमानदारी से पढ़िए, नोट्स बनाइए, सिखाने की पूरी गारंटी लेते हैं हम, लेकिन तभी जब आप पढ़ोगे। जब आप पढ़ोगे ही नहीं तो कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। नोट्स ज़रूर बनाना है, लिखना एक तरफ से। <clears throat> नाइन फोर वाला नंबर मैंने आपको दिया है, आप लोग उस पर संपर्क करें हमसे डायरेक्ट। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे रहेंगे, मतलब स्वस्थ मस्त रहेंगे और पढ़ते रहेंगे। और लोगों को भी सजेस्ट करिए, अगर आपको फ़ायदा हो रहा है तो अपने साथियों को बताइए कि PVR study में मैथ सिखाया जाता है। चुप्पे से बता दीजिए, जो पचास साल के हो गए, पैंतालीस साल के हो गए, बच्चों को मैथ सिखानी है, बच्चे कह रहे हैं कि मम्मी पापा तो बन गए लेकिन मैथ नहीं आती आपको, तो ये घोर बेइज्जती ना करवाइए अपनी बच्चों के सामने, ठीक है। क्योंकि आप अपने बच्चों के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। आप मैथ सीख लीजिए, अभी भी टाइम है, किसी भी उम्र में आप कुछ भी सीख सकते हो। ज़िंदगी भर हमेशा कुछ ना कुछ इंसान सीखता है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, आप भी ज्वाइन कर के सीख सकते हैं। Thank you.